शायद आपको अंदाजा भी नहीं है कि वह धीरे-धीरे सब कुछ बर्बात कर रहा है मैं बात कर रहा हूँ आपके घरों में पल रहे चुओं के बारे में क्या आपने कभी सोचाए कि ये चुओं हर चीज को इतनी बुरी तरीके से कुतर तो देते हैं पर कभी उसे खाते नहीं है लेकिन अगर वो इन चीजों को कुत्रेगा नहीं तो भी एक दिन भूका मर जाएगा दरसल चुए के जो आगे वाले दाथ होते हैं वो उसकी आखरी साथ तक हमेशा बढ़ते ही रहते हैं तो अगर चुआ इन्हें घिसेगा नहीं तो वह एक दिन इतने बड़े हो जाएंगी कि वह अपना मूँ खोल कर कुछ खा भी नहीं सकेगा और भूका मर जाएगा इसलिए वह इन चीजों को कुतर कुतर कर अपने दाथों को हमेशा घिसते रहते हैं जिससे कि वह बहुत ज़्यादा लंबे ना हो जाएं देट सॉल फोर टुड़ेट तो फोलेंड सब्सक्राइब फूचर कंटेंट